स्वागत है आपका आपके अपने channel SG food world में। मैं लौटी हूँ एक और healthy breakfast recipe के साथ, जिसका नाम है upma. जो वेट लॉस करना चाहते हैं, जो डाइटिंग पे हैं, ये रेसिपी उनके लिए बेस्ट है। इस रेसिपी की शुरुआत करने से पहले आइए दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। चलिए फिर देर किस बात की, शुरू करते हैं। इसमें डलने वाले Ingredients देख लेते हैं। Upma बनाने के लिए हमें लेने हैं दो medium size प्याज, जो कि चॉप कर लेने हैं, और लेना है हरा धनिया चॉप किया हुआ, एक नींबू, एक medium size हरी मिर्च चॉप की हुई, दो टेबलस्पून boiled और steamed Corn, चार से पाँच fresh kadi patta leaves, main ingredient सूजी जिससे upma बनेगा। एक कप सूजी लेनी है रोस्ट की हुई, और लेना है तीन कप पानी। जितनी सूजी लेंगे उसका तीन गुना पानी लेना है। दो टेबलस्पून चने की दाल, जिसको आधे घंटे के लिए भिगोना है। अब सारे Ingredients रेडी हैं, तो चलिए बनाते हैं upma. एक कढ़ाई लेंगे और मीडियम फ्लेम पे उसे गरम कर लेंगे। ऐड करेंगे तीन टेबलस्पून मेल्टेड ghee. ghee हल्का गर्म हो जाए तो इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई टीस्पून राई। Upma में राई का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। साथ ही ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून सरसों। कटी हुई प्याज भी डाल देंगे और अच्छे से सौटे करेंगे। प्याज को तब तक भूनना है जब तक ये ट्रांसलूसेंट नहीं हो जाती, मतलब इसका कच्चापन नहीं चला जाता। प्याज भून चुकी है, अब इसमें ऐड करेंगे कटी हुई हरी मिर्च और चने की दाल। लगभग आधा मिनट के लिए इसे सौटे करना है। Upma एक बहुत ही flavorful और फेमस south Indian breakfast है। ये बहुत ही लाइट और हेल्दी होता है। आधा मिनट हो चुका है, अब इसमें डाल देंगे पानी। साथ ही साथ डालेंगे boiled Corn, kadi patta leaves. अच्छे से हिला लेंगे। एक चौथाई टीस्पून काली मिर्च, नमक डालेंगे स्वादानुसार। मैंने यहाँ पे डेढ़ टीस्पून डाला है।
जब तक बॉईल नहीं आता तब तक फ्लेम को मीडियम टू हाई रखेंगे। अब ऐड करेंगे नींबू का रस, हरा धनिया। जैसे ही बॉईल आ जाता है तो फ्लेम को लो कर देंगे। इस टाइम पे आप चेक कर सकते हैं कि आपने नमक सही डाला है या नहीं, पर ध्यान रखें पानी गर्म है तो थोड़ा ठंडा करके ही चखें। ऐड करेंगे रोस्टेड सूजी। जिस तरीके से मैं दिखा रही हूँ बिल्कुल वैसे ही डालना है। एक हाथ से सूजी डालते जाएंगे और एक हाथ से कंटिन्यूसली स्टर करते रहेंगे। सारी सूजी एक साथ नहीं डालनी है, ऐसा इसलिए करते हैं ताकि लम्स ना पड़े। सूजी डालने के बाद फ्लेम को हाई कर देंगे। अभी भी कंटिन्यूसली स्टर करते रहेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं मिक्सचर थिक होना शुरू हो गया है। बहुत जल्दी बनने वाली रेसिपी है और सूजी तो आप जानते ही हैं बहुत ही रिच होती है प्रोटीन में, इसलिए upma बनाने के और खाने के फ़ायदे भी बहुत हैं। थिक होते होते एक ऐसी स्टेज पहुंच जाएगी जब ये कढ़ाई छोड़ने लगेगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। और इस समय फ्लेम बंद कर दें। Upma बिल्कुल रेडी है। गरम-गरम परोसें और इसका आनंद उठाएं। मिलूंगी ऐसी ही flavorful और हेल्दी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye, take care and don't forget to like, share and subscribe.